हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स। क्लास सिक्स की हमारे पास लास्ट एक्सरसाइज है चैप्टर की, एक्सरसाइज 7.6। एक्सरसाइज 7.6 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पढ़ रहे हैं हम, सॉल्व। आपको फ्रैक्शंस दिया हुआ है, फ्रैक्शंस में प्लस माइनस जो भी दे रखा है आपको उसको सॉल्व करना है। अभी तक जो हमने फ्रैक्शंस पढ़े थे उन फ्रैक्शंस में हमारे पास क्या था, डिनोमिनेटर सभी में इक्वल दिया हुआ था। बट आज हम जो पढ़ेंगे उसमें क्या दे रखा है, दोनों में डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है। जब डिनोमिनेटर इक्वल नहीं है तो हम कैसे डिनोमिनेटर को इक्वल करेंगे वो देखते हैं आज हम। फर्स्ट है two by three plus one by seven. Two by three plus one by seven है, दोनों में डिनोमिनेटर क्या है, एक में थ्री है एक में सेवन। तो दोनों को हम क्या करेंगे, इधर जो डिनोमिनेटर है इसकी इधर मल्टीप्लाई कर देंगे और इसकी इधर कर देंगे। देखो टू बाई थ्री था, अब यहाँ सेवन है तो इसकी हमने दोनों की सेवन से मल्टीप्लाई कर दी। Two multiply seven by three multiply seven plus इधर हमारे पास सेवन था, इधर थ्री ले आए तो one multiply three seven multiply three, three seven जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो हमारे पास एलसीएम कितना आया, ट्वेंटी वन। ऊपर के जो डिजिट है उनको एज इट इज लिख लेंगे क्योंकि डिनोमिनेटर दोनों में इक्वल हो गया। अब हमारे पास क्या लिखेंगे, two multiply seven plus one multiply three, two seven जा फोर्टीन प्लस थ्री वन जा three, fourteen plus three seventeen by twenty one. Second है three by ten plus seven by fifteen. अब देखो इसमें तो हमने इंटरचेंज कर लिया, लेकिन इसमें अगर हम इंटरचेंज करेंगे तो काफ़ी लेंथी हो जाएगा। उसके लिए हमें क्या देखना है, टेन और फिफ्टीन के टेबल में हमें देखना है कि कॉमन कहाँ आ जाता है। अब टेन की टेबल जब हम लिखते हैं, टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा थर्टी, टेन फोर जा फोर्टी, टेन फाइव जा फिफ्टी, ऐसे ही लिखते हैं। उसके बाद फिफ्टीन की टेबल लिख लेंगे, फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव के बाद सिक्सटी अप टू ऐसे ही। अब देखो टेन की टेबल में भी थर्टी आ गया, फिफ्टीन की टेबल में भी थर्टी आ गया, दोनों की टेबल में आ गया ना थर्टी। तो हम क्या करेंगे, दोनों को क्या बना लेंगे, थर्टी। टेन की हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री नंबर पर है थ्री से कर देंगे, टू नंबर पर है टू से कर देंगे। तो इसके थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, three multiply three by ten multiply three plus अब इसकी टू से कर देंगे, seven multiply two by fifteen multiply two, thirty आ गया दोनों का एलसीएम थर्टी आ जाएगा, three multiply three plus seven multiply two, three three जा नाइन प्लस सेवन टू जा फोर्टीन, नाइन प्लस फोर्टीन कर देंगे twenty three by thirty. Next है हमारे पास four by nine plus two by seven. अब नाइन और सेवन है, दोनों का एलसीएम सिक्सटी थ्री हो जाएगा, सेवन को इधर कर देंगे, नाइन की इधर कर देंगे, four multiply seven, nine multiply seven, प्लस टू बाई सेवन की इधर लेके आए, नाइन नाइन से दोनों मल्टीप्लाई कर दिया, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, एलसीएम आएगा सिक्सटी थ्री, ऊपर as it is seven multiply four plus two multiply nine, seven four जा ट्वेंटी एट प्लस टू नाइन जा एटीन, ट्वेंटी एट प्लस एटीन कर देंगे हम, कितना आएगा forty six by sixty three. Next है हमारे पास five by seven plus one by three. अब थ्री को इधर कर देंगे, सेवन के इधर कर देंगे, five multiply three by seven multiply three plus one multiply seven by three multiply seven, three seven जा ट्वेंटी वन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, दोनों का एलसीएम ट्वेंटी वन आएगा। ऊपर लिखेंगे फाइव मल्टीप्लाई थ्री प्लस यहाँ आ जाएगा one multiply seven, five three जा फिफ्टीन प्लस सेवन वन जा seven by twenty one, fifteen plus seven आ जाएगा twenty two by twenty one. Next है two by five plus one by six, दोनों में एलसीएम लेने के लिए क्या किया, two multiply six by five multiply six plus one multiply five, इधर ले लिया six multiply five, five six जा थर्टी सिक्स, फाइव जा थर्टी, एलसीएम थर्टी आ जाएगा, two multiply six plus one multiply five, two six जा ट्वेल्व प्लस फाइव वन जा five, twelve plus five seventeen by thirty. Next है four by five plus two by three. अब दोनों का एलसीएम कन्वर्ट एलसीएम बनाना है तो इसकी थ्री से कर देंगे, इसकी फाइव से, इधर किया है तो इधर भी करना है। Four multiply three by five multiply three plus two by three multiply five, three by multiply five. अब दोनों में एलसीएम क्या है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो एलसीएम फिफ्टीन आ जाएगा। Four multiply three plus two multiply five, four three जा ट्वेल्व प्लस फाइव टू जा टेन बाई फिफ्टीन आ जाएगा, twelve plus ten twenty two by fifteen. Next है हमारे पास three by four minus one by three, three by four minus one by three, दोनों का एलसीएम लेने के लिए क्या किया, इधर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, three multiply three by four multiply three minus one multiply four by three multiply four आ जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा ट्वेल्व, एलसीएम ट्वेल्व आ जाएगा, three three multiply three minus one multiply four, three three जा नाइन माइनस फोर वन जा फोर, नाइन में से फोर जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व। नेक्स्ट है five by six minus one by three, five by six minus one by three, three का अगर हमें सिक्स बना देंगे डायरेक्ट टू से मल्टीप्लाई करके, one multiply two by three multiply two, दोनों का एलसीएम क्या आ जाएगा six, five as it is आ जाएगा, minus one multiply two, five minus two one जा टू, फाइव में से टू जाएगा three, three by six. Next है हमारे पास two by three plus three by four plus one by two. अब देखो हमें एलसीएम किसका लेना है, थ्री फोर टू, तीनों का एलसीएम लेना है। हमें ये देखना है कि कोई ऐसा नंबर जो तीनों की टेबल में आता है। ट्वेल्व हमारे पास एक ऐसा नंबर जो तीनों के टेबल में आता है, टू की टेबल में भी आता है सिक्स पे, फोर की टेबल में आता है थ्री पे, और थ्री की टेबल में आता है फोर पर।
तो जिस टेबल में जिस पर आता है उसी से मल्टीप्लाई कर देंगे। टू बाई थ्री, थ्री की टेबल में फोर पर आता है तो फोर से कर देंगे, two multiply four by three multiply four plus four की टेबल में थ्री पर आता है तो three multiply three by four multiply three plus two की टेबल में सिक्स पर आता है तो सिक्स से कर दें, one multiply six by two multiply six, three four जा ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व और टू सिक्स जा ट्वेल्व। एलसीएम क्या आया ट्वेल्व। अब जो न्यूमरेटर है उसको हम एज it is लिख देंगे, two multiply four plus three multiply three plus one multiply six, two four जा एट प्लस थ्री थ्री जा नाइन प्लस वन सिक्स जा six, eight plus nine seventeen, seventeen plus six twenty three by twelve. Next है one by two plus one by three plus one by six. अब सभी का एलसीएम टू थ्री और सिक्स, दोनों का एलसीएम टू और थ्री का भी एलसीएम क्या आ जाएगा सिक्स आ जाएगा, लेकिन इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, थ्री टू जा होता है टू थ्री जा, one multiply three by two multiply three plus one multiply two by three multiply two plus one by six. अब टू थ्री जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स और ये सिक्स है ही, तो सिक्स एलसीएम ले लेंगे, one multiply three plus two multiply one plus one, three one जा थ्री प्लस टू वन जा two plus one, three two five और वन सिक्स क्या आ जाएगा सिक्स बाई सिक्स। नेक्स्ट है one fraction one by three plus three fraction two by three. अब थ्री वन जा थ्री और one four, four by three plus three three जा नाइन और टू इलेवन बाई थ्री, दोनों का एलसीएम सेम है, थ्री एलसीएम आ जाएगा four plus eleven, four plus eleven fifteen by three, three five जा फिफ्टीन, फाइव आ जाएगा। Four fraction two by three plus three fraction one by four. अब फोर थ्री जा twelve, twelve two fourteen by three plus four three जा twelve plus one thirteen by four, यहाँ थ्री है यहाँ फोर है, ट्वेल्व बना देंगे, इसकी इधर कर देंगे, इसकी इधर कर देंगे, fourteen multiply four by three multiply four plus thirteen multiply three by four multiply three, three four जा ट्वेल्व आ जाएगा, फोर्टीन फोर जा फिफ्टी सिक्स प्लस थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, दोनों को प्लस कर देंगे ninety five by twelve. Next है हमारे पास sixteen by five minus seven by five, दोनों का एलसीएम सेम है, फाइव फाइव आ जाएगा, सिक्सटीन माइनस सेवन, सिक्सटीन में से सेवन जाएगा nine by five. Four by three minus one by two, three और टू का एलसीएम सिक्स होता है तो क्या कर देंगे four multiply two by three multiply two minus one multiply three by two multiply three, LCM आ जाएगा six, four multiply two minus one multiply three, four two जा एट माइनस थ्री वन जा थ्री, एट में से थ्री जाएगा five by six. Question number two है हमारे पास, Sarita bought two by three metre of ribbon and Lalita three by four metre of ribbon. Sarita ने two by five metre ribbon खरीदा एंड ललिता ने three by four metre ribbon खरीदा। What is the total length of the ribbon they bought? हमें वो टोटल लेंथ बतानी है कि उन्होंने दोनों ने मिलकर कुल कितना रिबन खरीदा।
Ribbon bought by Sarita, ribbon ने कितना कितना रिबन खरीदा सरिता ने? Two by five metre. Ribbon bought by Lalita, Lalita ने कितना रिबन खरीदा? Three by four metre. Total length of ribbon, ribbon की टोटल लेंथ हमारे पास क्या आएगी? Two by five plus three by four. अब दोनों का एलसीएम सेम करना है, फोर की इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव की इधर, two multiply four by five multiply four plus three multiply five by four multiply five, four five जा ट्वेंटी फाइव, फोर जा ट्वेंटी, फोर टू जा एट प्लस फाइव थ्री जा fifteen, fifteen plus eight twenty three by twenty. इसको फ्रैक्शन में कर देंगे one fraction three by twenty metre. Next है हमारे पास question number three. Naina was given one fraction one by two piece of cake. Naina के पास कितना केक है? One fraction one by two piece. And Najma was given one fraction one by three piece of cake और नजमा के पास one fraction one by three piece है। Find the total amount of cake given to both of them. दोनों के पास टोटल, दोनों का टोटल मिला के कितना केक है। Cake taken by Naina, cake जो नैना के पास केक है वो कितना है? One fraction one by two, two one जा टू और one three, three by two. Cake taken by Najma, Najma ने कितना दिया? One fraction one by three, three one जा थ्री और one four, four by three. Total cake taken, दोनों का टोटल केक कितना हो जाएगा? Three by two plus four by three. अब एलसीएम सेम करना है, थ्री की इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, टू की इधर कर देंगे, three multiply three by two multiply three plus four multiply two by three multiply two, three multiply two six हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स आ जाएगा। ऊपर क्या आ जाएगा? As it is three multiply three plus four multiply two, three three जा नाइन प्लस फोर टू जा एट, नाइन प्लस एट क्या आ जाएगा? Seventeen by six. नेक्स्ट है हमारे पास fill in the boxes, in boxes को फिल करना है। Minus five by eight is equal to one by four. अब हमें यहाँ क्या फिल करना है ये देखना है। माइनस फाइव बाई एट है और इधर वन बाई फोर है, फोर की जगह में क्या बनाना है? एट एलसीएम हम दोनों का सेम करना है डिनोमिनेटर, तो इसकी भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया, इसकी भी टू से, फोर टू जा एट, टू वन जा टू, ऊपर हमारे पास क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा, नीचे एट। तो दोनों का हमारे पास एलसीएम में क्या आएगा? दोनों का डिनोमिनेटर एट है, तो यहाँ भी क्या आएगा डिनोमिनेटर एट। अब ये हमारे पास किस नंबर में से हम फाइव को माइनस कर दें कि टू आ जाए। अगर हम सेवन में से फाइव को माइनस कर देंगे तो क्या आएगा? टू। तो यहाँ क्या आया? Seven, seven by eight. Second है हमारे पास fill in the blanks, minus one by five is equal to one by two. अब यहाँ फाइव है, यहाँ टू है, एलसीएम सेम करना है, पहले डिनोमिनेटर सेम करने के लिए इसकी फाइव की टू से मल्टीप्लाई कर दिया और इस टू की फाइव से, one multiply two, five multiply two, five multiply one और two multiply five, two one जा, ये हमारे पास आ जाएगा टू बाई टेन और ये हमारे पास आया फाइव बाई टेन। अब किस नंबर में से हम टू को माइनस कर दें कि हमारे पास फाइव आ जाए, टेन तो हमारे पास सेम आ जाएगा, लेकिन किस नंबर में से टू को माइनस करें, सेवन में से, सेवन में से टू माइनस कर दिया तो क्या बचता है? फाइव।
नेक्स्ट है one by two minus is equal to one by six. यहाँ सिक्स है, यहाँ भी सिक्स बनाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, one multiply three by two multiply three. अब थ्री वन जा थ्री और टू थ्री जा सिक्स, यहाँ आया थ्री बाई सिक्स। अब थ्री में से क्या माइनस कर दें कि वन आए, टू माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा टू बाई सिक्स। नेक्स्ट है हमारे पास question number five, complete the addition और सब्ट्रैक्शन बॉक्सेस। हमें एक बॉक्स दिया हुआ है, उसमें हमें कंप्लीट ऐड और सब्ट्रैक्ट करना है। देखो जो मेरे पास बॉक्सेस दिया हुआ है इसमें प्लस का साइन है, it means in दोनों नंबर को प्लस करके यहाँ नोट करना है। इधर क्या है माइनस, तो इन दोनों नंबर की माइनस करके यहाँ नोट करना है। फर्स्ट में हमने क्या उठाया two by three plus four by three है हमारे पास, तो two by three plus four by three हमारे पास कितना आ जाएगा, दोनों का एलसीएम सेम है तो एलसीएम क्या आया थ्री, टू प्लस फोर कितना आ जाएगा हमारे पास सिक्स आ जाएगा, तो इसको हम क्या लिख देंगे सिक्स बाई थ्री आ जाएगा। इसी तरह सेकंड है one by three plus two by three, one by three plus two by three, LCM दोनों का थ्री है, two plus one three, three by three, second box में थ्री बाई थ्री आ गया। नेक्स्ट है हमारे पास अब two by three minus one by three, two by three minus one by three, LCM दोनों का थ्री है, टू में से वन जाएगा वन, तो यहाँ आएगा वन बाई थ्री। सेकेंड है four by three minus two by three, LCM same है, फोर में से टू जाएगा टू, ये क्या आ जाएगा टू बाई थ्री। अब इन दोनों नंबर को माइनस कर देंगे तब ये आएगा, इन दोनों की प्लस करेंगे तब भी ये आएगा, सेम आएगा, तो किसी भी एक को करके देख लेना। हमने किया six by three minus से six by three minus three by three. अब देखो सिक्स बाई थ्री को हम करते हैं थ्री टू जा सिक्स, ये आ जाएगा टू और माइनस थ्री में से कर दिया वन, टू में से वन जाएगा वन, इसको हम वन भी लिख सकते हैं या थ्री बाई थ्री भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास second one by two plus one by three, one by two plus one by three कर देंगे। अब हमारे पास देखो एलसीएम सेम करना है हमें, first of all LCM same करने के लिए टू के हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री से कर देंगे, और इधर थ्री की हमें टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसकी भी टू से कर दिया, थ्री टू जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, तो एलसीएम दोनों का क्या आएगा सिक्स, थ्री वन जा थ्री प्लस टू वन जा two, three plus two five, five by six, ये हमारा आएगा five by six. One by three plus one by four, one by three plus one by four, three multiply four कर दिया और फोर मल्टीप्लाई थ्री कर देंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, एलसीएम आया ट्वेल्व, फोर वन जा फोर प्लस थ्री वन जा three, four plus three seven, seven by twelve आ जाएगा। नेक्स्ट है one by two minus one by three, अब यहाँ थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ टू से कर देंगे, तो एलसीएम सिक्स आ जाएगा, थ्री में से टू जाएगा वन, वन बाई सिक्स आ गया यहाँ। One by three minus one by four, इसकी हमने फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, इसकी हमने थ्री से कर दिया, फोर वन जा फोर माइनस थ्री वन जा थ्री, फोर में से थ्री जाएगा वन और बाई में क्या आ जाएगा ट्वेल्व आ जाएगा, वन बाई ट्वेल्व। अब है five by six plus seven by twelve को, अब इसकी भी टू से मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि ट्वेल्व हो जाएगा, फाइव सिक्स टू जा ट्वेल्व, ये भी ट्वेल्व, तो एलसीएम क्या आएगा ट्वेल्व, फाइव टू जा टेन, टेन प्लस sorry ten minus seven, ten में से अगर सेवन को माइनस कर देंगे थ्री बाई ट्वेल्व, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसमें से माइनस करके थ्री बाई ट्वेल्व। नेक्स्ट है हमारे पास question number six, a piece of wire seven by eight metre long broke into two pieces. एक वायर है हमारे पास, उसका एक पीस दे रखा है seven by eight metre long, दो पीसेस में उसको कट कर रखा है। One piece was one by four metre long और उसका एक पीस कितने का आया, one by four metre. How long is the other piece, जो दूसरा पीस है वो कितनी लेंथ का है। Total length of wire seven by eight metre, length of first part, first part की लेंथ कितनी देर की है, one by four metre. Remaining part, बचा हुआ पार्ट क्या है, टोटल में से फर्स्ट का माइनस कर देंगे seven by eight minus one by four. अब हमारे पास दोनों का एलसीएम इक्वल करना है तो क्या कर देंगे, seven by eight minus one by four के टू से मल्टीप्लाई कर दिया, one multiply two by four multiply two, eight आ जाएगा LCM, seven as it is minus four two जा एट है, वन टू जा टू, सेवन में से टू जाएगा five, five by eight metre है उसका second part. Question number seven है, Nandini house is nine by ten kilometre from her school. Nandini का जो घर है वो नाइन बाई टेन किलोमीटर है फ्रॉम हर स्कूल, उसके स्कूल से। She walked some distance and then took a bus for one by two kilometre to reach the school. वो कुछ दूर तक पैदल चली और फिर उसके बाद उसने बस ले ली। कहाँ, कितने दूरी के लिए, a bus for one by two kilometre, one by two kilometre के लिए उसने बस ले ली और उससे स्कूल गई। How far did she walk, कितनी दूरी तक वो पैदल चली। Total distance between school, school की और हाउस की डिस्टेंस कितनी, total nine by ten kilometre. Distance covered by bus, bus से कितनी डिस्टेंस कवर की, one by two kilometre. Remaining distance, जो कितनी डिस्टेंस बची, nine by ten minus one by two. LCM same करने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव टू जा टेन, तो एलसीएम क्या आया ten, nine minus five one जा फाइव, नाइन में से फाइव जाएगा four, four by ten, two two जा फोर, टू फाइव जा टेन, ये हमारे पास आ जाएगा two by five. Asha and Samuel have book shelf of the same size, partly filled with books. Asha और सैमुअल के पास एक बुक सेल्फ है और उसने सेम साइज का उन्होंने अपनी बुक से उसको भर दिया। Ashraf shelf is five by six. Asha जो है, आशा का जो सेल्फ है वो फाइव बाई सिक्स फुल, आशा का जो सेल्फ था वो फाइव बाई सिक्स फुल हो गया। And Samuel shelf is two by fifth full, और जो सैमुअल है उसका जो सेल्फ था वो टू बाई फाइव पार्ट भर गया। Whose book shelf is more than, किसका बुक सेल्फ ज़्यादा भरा, बाई what fraction, और कितना ज़्यादा। देखो दोनों का फ्रैक्शन के निकालना में five by six and two by five, इनमें से देखना कौन ज़्यादा है। दोनों का एलसीएम सेम कर लेंगे, पहले इधर फाइव से कर लेंगे, five multiply five by six multiply five, and इधर हम सिक्स से कर लेंगे, two multiply six by five multiply six, ये आ जाएगा fifty five, twenty five by thirty, ये आ जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टी।
हमारे पास मेन चीज़ क्या थी, दोनों का एलसीएम सेम होना चाहिए। 25 by thirty and 12 by thirty, दोनों का एलसीएम सेम हो गया 30। तो हमारे पास जब दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है तो हम देखते हैं ऊपर वाला जिसका बड़ा होगा वो बड़ा हो जाएगा। 25 बड़ा है तो 25 बाई थर्टी बड़ा हो जाएगा। अब 25 बाई थर्टी का अगर हम शॉर्ट रूप लेते हैं तो क्या आता है, फाइव बाई सिक्स ग्रेटर है किससे, टू बाई फाइव से। तो ये किसका ज़्यादा भरा हुआ है, फाइव बाई सिक्स वाला, फाइव बाई सिक्स किसका, आशा का। Asha book shelf is more covered than Samuel. Samuel की बजाय आशा का जो बुक सेल्फ है उसने ज़्यादा कवर किया। डिफरेंस निकाल देंगे, twenty five by thirty minus twelve by thirty, दोनों का एलसीएम थर्टी आ जाएगा। Twenty five minus twelve, twenty five में से ट्वेल्व जाएगा थर्टीन बाई थर्टी। नेक्स्ट है question number nine, Jaydev takes two fraction one by five minutes to walk cross the school ground. Jaydev ने two fraction one by five minute में एक ग्राउंड को क्रॉस कर दिया। Rahul takes seven by four minute to do sum, और राहुल इसी ग्राउंड को कवर करने में सेवन बाई फोर मिनट लेता है। What takes less time and by what a fraction, किसने कम समय लिया और कितना कम। Time taken by Jaydev, Jaydev ने कितना टाइम लिया, two fraction one by five, five two जा टेन और one eleven, eleven by five minute. Time taken by Rahul, Rahul ने कितना टाइम लिया, सेवन बाई फोर मिनट से। डिफरेंस निकाल देंगे, eleven by five minus seven by four, दोनों की हम क्या करेंगे, फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव की फोर से कर दी, फोर की फाइव से, eleven multiply four by five multiply four minus seven multiply five by four multiply five, five four जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर माइनस सेवन फाइव जा thirty five, forty four minus thirty five कर देंगे तो क्या आएगा, nine by twenty minute. Rahul takes, अब किसने कम समय लिया, नाइन बाई ट्वेंटी मिनट निकाल दिया हमने, इसका डिफरेंस कम ज़्यादा वाला कौन है, इलेवन बाई फाइव, तभी तो इसमें से कर दिया ना हमने, तो राहुल ने कितना कम समय लिया, Rahul takes less time which is nine by twenty minutes, क्योंकि राहुल जल्दी आ गया, ये इसका ज़्यादा है तो इसने टाइम ज़्यादा ले रखा है। Rahul takes less time, Rahul ने कम समय लिया which is nine by twenty minute, और कितने मिनट है, नाइन बाई ट्वेंटी मिनट कम लिया उसने। ये थी हमारी exercise seven point six. Okay, thank you.